Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं wardwizard innovation and mobility limited के बारे में। करेंटली हम डेली चार्ट पर हैं, हमारे मेंबर ने यही रिक्वेस्ट किया है, तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप रिक्वेस्ट कर सकते हो। अगर आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन, अगर आपको कोई भी इंडेक्स एनालिसिस चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। इस टाइप के फ्री लर्निंग ट्रेड्स मिल जाएंगे, short term long term stock sessions मिल जाएंगे, तो वो जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल अगर हम स्टॉक की बात करें, ये वीकली चार्ट हमने ओपन किया है क्योंकि डेली चार्ट देखने लायक है नहीं ज़्यादा इसका। अगर आप ये मोमेंटम देख रहे हो, क्योंकि एक साइड जाता है तो कंटिन्यू मूव करता है और बहुत ही मतलब एक अलग टाइप का इसका मोमेंटम है। बेसिकली साइडवेज ही है, ज़्यादा कुछ मोमेंटम है नहीं इसमें, लेकिन जो रेंज है वो बहुत बड़ा है तो ट्रेड हो सकता है उसको। तो फिलहाल अगर हम सपोर्ट की बात कर लें, थर्टी सेवन से थर्टी नाइन फोर्टी का रेंज जो है वो काफ़ी अच्छा सपोर्ट है इसका। रेजिस्टेंस की बात करें तो रेजिस्टेंस आपको अलग अलग लेवल पर दिखाई देगा, तो या तो आप इस टाइप का ट्रेंड लाइन यूज़ कर लो, बाकी ये भी ज़्यादा यूजफुल नहीं होगा मेरे अकॉर्डिंग। तो ये अलग अलग लेवल्स पर आपको रेजिस्टेंस दिखाने वाला है। फिलहाल सपोर्ट पर ट्रेड कर रहा है तो डेफिनेटली आप बाउंस प्लान कर सकते हो, लेकिन कितना सक्सेसफुल होगा उसका चांस है। सेम टाइम में ये हम वीकली चार्ट देख रहे हैं, तो अगर आप ऐसे प्लान कर रहे हो कि ऐसे जाएगा तो ऐसे नहीं जाने वाला है, पहले भी नहीं गया था और अभी भी नहीं जाएगा। यहाँ पर आपको क्लियर कट डब्लू मिला था, यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो परफेक्ट रिवर्सल पैटर्न दिखा है दो बार जब जाकर ये बाइंग आया है, तो सेम चीज़ है, यहाँ पर भी आपको कोई ना कोई प्राइस दिख जाएगा। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि पूरा डब्लू इस टाइप से बनाएगा, हो सकता है नॉर्मल प्राइस दिखे, मतलब एक कैंडल और बाइंग का बनाए, फिर एक दो कैंडल तीन कैंडल पॉज दे, थोड़ा बहुत सेलिंग आए और फिर हो सकता है यहाँ से कंटिन्यू कर जाए, ठीक है। तो इस तरीके का कुछ मोमेंटम हम बाइंग के लिए अभी प्लान कर सकते हैं। सेलिंग की बात करते हैं, बहुत सिंपल है। ये लेवल अगर हम ब्रेकडाउन करके निकलते हैं किसी भी रीजन से किसी भी तरीके से, तो यहाँ पर एक अच्छा सेलिंग होने वाला है। किस लेवल तक चला जाएगा आपको ज़्यादा कह नहीं सकते वहाँ पे, ठीक है। डेली चार्ट पर आ जाओगे जब तो आपको दिखेगा अभी क्लियरली कि एक अच्छा बाइंग आना स्टार्ट हुआ है, थोड़ा सा स्ट्रेंथ कम हुआ है। मेरे अकॉर्डिंग ये है कि अभी के टाइम में अगर ये वाला लेवल हम निकालते हैं, ठीक है, कन्फर्मेशन के बाद, तो बाइंग के लिए प्लान हो सकता है अगर आपको प्लान करना ही है। बाकी नॉर्मली अवॉइड करके चलिए तो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको फिर भी प्लान करना है तो इन लेवल्स के ऊपर हम प्लान कर सकते हैं। और ये सिर्फ मैं शॉर्ट टर्म या मिड टर्म के लिए बोल रहा हूँ, आप इसको मिड टर्म ले सकते हो, शॉर्ट टर्म मत लेना इसमें, क्योंकि short term trading I think ज़्यादा रिस्की रहेगा। तो मिड टर्म के लिए अगर कंटिन्यू करना चाहो तो फोर्टी सेवन, फोर्टी एट के आसपास, नाइन के आसपास का जो लेवल है, बेसिकली ये वाला पूरा जो रेंज है, इसके ऊपर अगर कहीं पर आपको प्राइस दिखता है, कन्फर्मेशन दिखता है, तो हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। टारगेट हम कर सकते हैं करीब 62 का पहला और सेकंड टारगेट में करीब सेवेंटी रुपीज़, और then आप इसके इस रेजिस्टेंस लेवल तक जा सकते हो जो करीब 75 तक होने वाला है। बाकी स्टॉक हाई रिस्क में है, इस चीज़ को याद रखिएगा अगर आप कभी भी इसमें बाइंग प्लान करते हैं। ये लेवल अगर ब्रेकडाउन होता है तो गलती से भी होल्ड करने के लिए प्लान मत करिएगा, क्योंकि आने वाले टाइम में फिर ठीक ठाक सेलिंग आपको देखने के लिए मिल जाएगा। लास्ट अगर हम एक साल की बात करते हैं तो इसमें कोई मोमेंटम रहा नहीं है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि हाई रिस्क में है। अगर आप 2024 की बात करते हो तो स्टार्टिंग का एक या दो वीक का ये मोमेंटम अगर आप निकाल दोगे तो पूरा सेलिंग, एक न्यूज़ बेस्ड बाइंग आया था और फिर पूरा सेलिंग, ठीक है। तो पूरे साल भर में सिर्फ सेलिंग आया है, कभी भी इसमें बाइंग सस्टेन नहीं किया है, अगर थोड़ा बहुत कभी आया भी है, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आता, आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.